Hello guys, welcome back to the channel. आज हम बात करते हैं यूनिट थर्ड के लास्ट टॉपिक के बारे में। ठीक, ये है DNF एंड CNF। ये डायरेक्टली पेपर में इनकी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं DNF CNF फॉर्म में लिखने के लिए, तो आज हम इन्हीं को डिस्कस करते हैं। ठीक, तो पहला है PDNF। PDNF से मतलब है PDNF is stand for principle of disjunctive normal form. ठीक, डिसजंक्टिव नॉर्मल फॉर्म। आप इसको डायरेक्टली सम ऑफ प्रोडक्ट के एक बेस पे भी देख सकते हैं। तो for a given for a given formula an equivalent formula consisting of disjunction, ठीक, of minterms only known as principle of disjunctive normal form. ये इतनी थ्योरी को कुछ नहीं, आपको सिर्फ क्या देखना है कि ब्रैकेट में क्या होना है, इनटू और उसके बाद प्लस। अगर ये फॉर्म आपको बनानी है, इट मीन्स ब्रैकेट में आपको एंड ऑपरेशन परफॉर्म करना है और ब्रैकेट के बाहर और ऑपरेशन, तो वो तो आपकी है DNF। और ब्रैकेट में अब आपको और ऑपरेशन परफॉर्म करना है, ब्रैकेट के बाहर एंड ऑपरेशन फिर और, तो ये आपकी CNF। आपको सिंपल से ये दो चीज देखनी है कि CNF और DNF के अंदर। ठीक, तो हमने ये DNF देख लिया, प्रिंसिपल ऑफ डिसजंक्टिव नॉर्मल फॉर्म के फॉर्म में भी आ सकता है ये। तो इसका एक न्यूमेरिकल देखते हैं कि नेगेशन P और negation Q implies Q bidirectional P। ठीक, तो इसमें से हमने नेगेशन कॉमन लिया तो ये चेंज हो जाएगा बायडायरेक्शनल ऐसे ही। ठीक, अब इसको सॉल्व करने पे आप जानते हैं कि P implies Q को सॉल्व करने पे नेगेशन P Q हम लिख देते हैं डायरेक्टली, उसके अकॉर्डिंग ये। ठीक, इसको सॉल्व करने पे ये पॉजिटिव हो जाएगा, देन नो, फिर इस पूरे को सॉल्व करते हैं तो हमारा ये स्टेटमेंट आएगा। ठीक, एज इट इज ये हमें सॉल्व करने से मिला यहाँ से। इसको खोलने पे Q, Q एंड P और नेगेशन Q और नेगेशन P। ठीक, अब इसे नेगेशन बाहर लेने से ये भी ठीक है हो जाएगा। ठीक, P एंड Q और P एंड Q क्या है ये, क्योंकि एसोसिएटिव, एसोसिएटिव में हमने पढ़ रखा है कि A plus C is B plus C। ठीक, उसके अकॉर्डिंग ने करेक्ट अरेंज करने पे आपको क्या अंदर क्या मिल गया, एंड ऑपरेशन, बाहर और ऑपरेशन, फिर अंदर एंड ऑपरेशन, जो कि हमें इस फॉर्म में बनाना है। और ये क्या होती है हमारी DNF। ठीक, अब देखते हैं CNF।
CNF होती है principle of conjunctive normal form, यानी कि PCNF for a given formula and equivalent formula consisting of an conjunction of max terms only. इसको डायरेक्टली आप product of sum, product of sum यानी कि A plus B dot B plus C. अब आपको ये फॉर्म लानी है, अंदर क्या है और, बाहर क्या है एंड, और अंदर है फिर और। ठीक, तो आइए देखते हैं negation P and negation, negation Q को CNF यानी कंजक्टिव नॉर्मल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। ठीक, इसमें हमने इस पूरे को पहले नेगेशन पी के साथ और किया है, फिर नेगेशन क्यू के साथ और किया है, और बीच वाले मतलब इस पे, इस ऑपरेटर पे कोई चेंज नहीं की। जब इसको करने पे ना आपको क्या मिलेगा, ये इनको ना डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है, इस पूरे को इस पूरे ब्रैकेट के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट और इसको इस पूरे के ब्रैकेट के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट, और फिर आप देख पाएंगे कि अब ये किस फॉर्म में हो गया, यहाँ और गेट और, यहाँ एंड, यहाँ भी और, यहाँ एंड, यहाँ फिर और। इट मीन्स ब्रैकेट के अंदर तो क्या आ गया और, ब्रैकेट के बाहर फिर एंड, ब्रैकेट के अंदर और, ब्रैकेट के बाहर एंड, ब्रैकेट के अंदर और। और ये वाली फॉर्म हमारी क्या होती है, CNF फॉर्म। ठीक, ये वाली हमारी CNF फॉर्म होती है। इसी के साथ साथ आपकी ये यूनिट यहीं कंप्लीट होती है। ठीक, थैंक यू।